अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि हम लोग मोबाइल पे एडिटिंग कैसे करेंगे पिक्चर्स की। तो इसके लिए आप lightroom डाउनलोड कर लें और उसको ओपन कर लें। आप अपना पिक्चर सेलेक्ट कर लें, ये रहा। इसको मैं रीसेट कर लेता हूँ क्योंकि मैंने पहले से एडिट किया हुआ था। ये फ़ोटो जो है आईफोन थर्टीन पे शॉट हुआ हुआ है। अच्छा जी, हम लोग फ़ोटो को क्रॉप कर लेते हैं। फ्रेम नाइन सिक्सटीन चूज़ करेंगे हम लोग, पोर्ट्रेट, और डन कर देते हैं इसको। चलें एडिटिंग शुरू करते हैं इस पर। सबसे पहले आप लाइट में चले जाएं, ठीक है। एक्सपोजर जो है इसका आपने इस पिक्चर का कम करना है, वो डार्क थोड़ा सा इफेक्ट इसमें आना चाहिए, तो आप माइनस ज़ीरो पॉइंट एट कर दें तकरीबन। ऊपर नीचे हो जाए थोड़ा, कोई मसला नहीं है। कंट्रास्ट आप कर लें plus twenty, highlights minus eight तकरीबन। शेडोज़ चले जाएं, शेडोज़ में आप शेडोज़ कर दें plus sixty, sixty five, sixty six तकरीबन अराउंड। इसके ऊपर नीचे हो कोई मसला नहीं है। सिमिलरली वाइट्स में चले जाएं आप लोग, वाइट्स माइनस सिक्सटी तकरीबन रखें इसको। ब्लैक्स जो हैं, blacks minus sixteen, nineteen, twenty, sixteen, fifteen, fifteen twenty के बीच में ही रखना आप। कलर में चले जाते हैं, टेम्परेचर को थोड़ा सा हमने ज़्यादा किया, प्लस टेन, ठीक है। Vibrance minus minus twenty five, thirty, thirty ठीक है। अच्छा जी, तो हम इफ़ेक्ट्स में चले जाते हैं। क्लैरिटी हमने ज़्यादा करनी है। आ, देखें इतना इतना क्लियर करें उसको ताकि उसके पिक्सल्स ना फटें फ़ोटो के, तो क्लैरिटी कर लें। उसके बाद विग्नेट जो है इसको थोड़ा सा कम कर लें। वो जो कोनों में जो आपको ब्लैक सा इफेक्ट दिखता है ये विग्नेट है, ठीक है। उसे थोड़ा सा वो बीच वाला जो पार्ट है वो उभर के आता है थोड़ा, तो ये कर लें। उसके बाद आप लोग चले जाएँ दोबारा कलर में। कलर में आप कलर मिक्स ओपन करें, रेड सेलेक्ट करके उसका आपने सेचुरेशन थोड़ा सा कम करना है, minus thirty, forty, thirty five के बीच में, ठीक है। उसके बाद उसका ल्यूमिनेंस भी कम कर दें थोड़ा सा, माइनस नाइनटीन तकरीबन, ठीक है। ऑरेंज सेलेक्ट कर लें, ह्यू थोड़ा सा कम कर लें, सेचुरेशन थोड़ा सा ज़्यादा कर लें, थोड़ा ल्यूमिनेंस है उसको फिर थोड़ा सा ज़्यादा कर लें ताकि ल्यूमिनेंस आप सिंपली लाइट कह लें, उसकी जो लाइट पड़ रही है उस कलर की जो लाइट है। येलो की सेचुरेशन कम कर दें, बिल्कुल कम कर दें ताकि वो एस्थेटिक सा फील आए, डार्क सा। उसके बाद आप लोग ग्रीन सेलेक्ट कर लें, ग्रीन में ह्यू जो है उसको बिल्कुल कम कर दें, ninety nine, minus ninety nine hundred कर दें तकरीबन। सेचुरेशन भी उसका बिल्कुल कम कर दें।
लूमिनेंस भी थोड़ा सा कम कर दें उसका। ग्रीन कलर जो है वो इस असल में फ़ोटो है ग्रीन, लीफ भी ग्रीन है, तो आपको इसलिए थोड़ा सा एस्थेटिक लुक देने के लिए कम करना है। अच्छा, ये हो गया। उसके बाद स्काई ब्लू सेलेक्ट करें, सेचुरेशन बिल्कुल ज़ीरो कर दें, माइनस हंड्रेड कर दें बिल्कुल, डार्क ब्लू माइनस हंड्रेड कर दें फिर से। अच्छा, उसके बाद पर्पल, इसकी भी सेचुरेशन बिल्कुल कम करते हैं। ये जो रेड पर्पल कलर का जो कलर है इसकी भी सेचुरेशन बिल्कुल ज़ीरो कर दें। फाइनली ये पिक्चर है आपकी, ठीक है। और इसमें आप कर्व्स या अपना कलर ग्रेड कर सकते हैं, इसको थोड़ा सा कर्व्स के साथ थोड़ा सा खेल सकते हैं। जब आपको अपना वो जो डिज़ायर्ड रिज़ल्ट मिल जाए थोड़ा सा, तो बस सिंपली तब आप उसको फाइनल करके कलर ग्रेड करके सिंपली इसको एक्सपोर्ट कर लें।
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.